आगरा के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें। सी न्यूज चैनल के यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
आगरा के अछनेरा कस्बे में संपत्ति को लेकर भाई ने भाई को गोली मारकर मौत के घाट उतार दिया। हत्या को अंजाम देने के बाद आरोपी भाई फरार हो गया है, जिसकी तलाश में पुलिस जुटी है।
थाना अछनेरा के किरावली कस्बे में पड़ने वाले व्यापारियन मोहल्ले में खूनी रिश्तों का कत्ल हो गया। भाई ने भाई को गोली मारकर मौत के घाट उतार दिया। बड़े भाई आरिफ को छोटे भाई सिंधी कुरैशी ने गोली मार दी। गोली पेट में मारी। उपचार के दौरान आरिफ की मौत हो गई।
कल रात्रि साढ़े नौ बजे स्थानीय पुलिस को सूचना मिली कि एक भाई ने अपने भाई को गोली मार दी है। जिसने गोली मारी अभी जो प्रारंभिक जो हमारे पास जो जानकारी मिली है वो सिंधी करके व्यक्ति है जो कि अपने भाई जिसका नाम आरिफ है, इसने रा, रात में गोली मारी थी। जो गोली मारने का कारण अभी तक जो जानकारी में आया है वो ज़मीन संबंधी कोई विवाद है। इसी के चलते उसके भाई ने भाई को गोली मारी। तत्काल उसको एसएन मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल में इसको भर्ती कराया गया। आ, लेकिन अभी आज दिनांक 24 को उसका उसकी मृत्यु हो गई है।
ऐसा बताया गया है, संपत्ति को लेकर दोनों भाइयों में विवाद हुआ। निजामुद्दीन के पांच पुत्र हैं, जिसमें आरिफ और सिंधी कुरैशी भी हैं। हत्या को अंजाम देने के बाद सिंधी कुरैशी फरार हो गया है।
स्थानीय पुलिस उसका पंचायतनामा भर के उसका पोस्टमार्टम करा रही है और उसका डाइंग डिक्लेरेशन हो गया है। इसके अलावा जो भी साक्ष्य हैं वो एकत्रित किए जा रहे हैं और आगे की वैधानिक कार्रवाई सुनिश्चित की जाएगी।
आरिफ की मौत के बाद परिवार में कोहराम मच गया है। जिस तरीके से इस वारदात को अंजाम दिया गया, भाई ने भाई की जान ली, उससे परिवार भी सन्न रह गया है। आसपास के लोग भी सहमे हुए हैं। किसी ने इस बात की कल्पना भी नहीं की होगी कि भाई भाई को मौत के घाट उतार सकता है। यही वजह है कि इलाके के लोग भी सहमे हुए हैं। दौर किस तेजी के साथ बदलता जा रहा है। खून के रिश्ते भी अब संपत्ति के चलते मायने नहीं रखते। तमाम ऐसी घटनाएं सामने आ रही हैं जिसमें अपने ही अपनों के खून के प्यासे हो चले हैं। अछनेरा क्षेत्र में ऐसा ही मामला सामने आया। संपत्ति के चलते भाई ने भाई को ही मौत के घाट उतार दिया। हत्या करने के बाद आरोपी भाई फरार हो गया है, जिसकी तलाश में पुलिस जुटी हुई है। इससे साफ हो जाता है किस हद तक नैतिकता का पतन हो चला है, किस तरीके से खून के रिश्ते खूनी रंग में रंगते नजर आ रहे हैं। आवश्यकता नैतिकता का पाठ पढ़ने की है। आवश्यकता इस बात की ओर ध्यान देने की है कि संपत्ति और व्यक्ति कौन सा महत्वपूर्ण है? व्यक्ति महत्वपूर्ण होना चाहिए, ना कि संपत्ति। जब मामला परिवार का हो तब संपत्ति को महत्व कम देना चाहिए, व्यक्ति को महत्व अधिक देना चाहिए। लेकिन बदलते दौर में संपत्ति सबसे प्रमुख हो चली है। संपत्ति के चलते अपने ही अपनों के खून के प्यासे हो चले हैं। अछनेरा से अपने साथी दिनेश गर्ग के साथ और अखिलेश दुबे के साथ राकेश कनौजिया, Sea News Agra.